नमस्कार स्टूडेंट, इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं एपी पर एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस तरह के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में आते रहते हैं। यदि आप एपी चैप्टर की प्लेस देखना चाहते हो तो यहाँ पर जो आई का आइकॉन बना हुआ है उस पर क्लिक कर कर आप एपी चैप्टर की प्लेस देख सकते हो। इस क्वेश्चन को हम दो तरह से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे आपके लिए, ठीक है ना। हम आपको बताएंगे कि आपको जब S n sum of n term given हो तो अब आप एन टर्म कैसे निकालते हैं। यहाँ पर आपको एक एपी है, उसके एपी के एन टर्म का सम गिवन है, तब आपसे पूछ रहा है बताइए एन टर्म क्या होगा, ठीक है ना। बहुत सिंपल तरीके से दो मेथड अप्लाई करूंगा, जो भी मेथड आपको अच्छा लगता है आप उसे फॉलो करने की कोशिश करिएगा। देखिए आपको गिवन क्या है, आपको गिवन है S n sum of n term of AP, कितना गिवन है 3n² plus 6n, ठीक है स्टूडेंट। एन टर्म का सम इतना है। यदि मैं यहां पर एन की जगह 1 पुट कर दूं, भाई एन की जगह मैं पुट कर दूं आपके पास एन इक्वल टू 1, तो आप क्या निकाल पाएंगे, S1 निकाल पाएंगे, है ना। S1 कितना हो जाएगा 3 into 1 square plus 6 into 1, solve करेंगे तो कितना आ जाएगा 9 आ जाएगा। S1 का मतलब क्या है, एक टर्म का सम। S1 का मतलब है एक टर्म, एक टर्म का सम। तो इसका मतलब है ये क्या आ गया, ये आपके पास A1 आ गया, ठीक है। और यदि मैं यहां पर पुट करूं N2, इसका क्या मतलब हो जाएगा, आप यहां पर 2 पुट कर दें, इसका क्या मीनिंग है, इसका मीनिंग है दो टर्म का सम, ठीक है, पहला टर्म और सेकंड टर्म का सम। तो क्या हो जाएगा S2, S2 हमारे पास हो जाएगा, यहां पर 2 पुट कर दीजिए तो 3 into 2 square plus into 2, solve करें तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपके पास 4 12, और ये भी कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा, सॉल्व करेंगे तो 24 आ जाएगा, ठीक है। ये 24 क्या है, ये 24 है दो टर्म का सम। इसका मतलब है कि ये A1 plus A2 जो है वो कितना है, 24 है। S2 का मतलब है A1 plus A2, और आपके पास A1 कितना था, A1 कितना था आपके पास 9 था, तो आप यहां पर पुट कर दें 9 प्लस A2 equal to कितना आ गया 24, तो A2 कितना हो जाएगा 24 माइनस 9, ठीक है ना। तो कितना आ जाएगा A2, A2 आपके पास आ जाएगा 15। इसका मतलब है सेकंड टर्म जो आएगा वो 15 आएगा और फर्स्ट टर्म कितना आ गया 9 आ गया। जब आपको फर्स्ट टर्म पता है, ठीक है, और सेकंड टर्म भी पता है, तो कॉमन डिफरेंस निकल जाएगा ना। यस, क्या निकलेगा कॉमन डिफरेंस, d बराबर होता है हमेशा a2 minus a1, तो d equal to कितना हो जाएगा, a2 कितना है आपके पास, a2 आपके पास 15 और a1 कितना है आपके पास 9, तो d कितना आएगा आपके पास, 6 आ गया। ठीक है, हमें d भी पता लग गया और इसको हम फर्स्ट टर्म भी कहते हैं। ये हमारे पास क्या है, a है। A1 का मतलब क्या है, a। हमारे पास Sn given था 3n² plus 6n। ठीक है, हमने इसमें n बराबर 1 पुट किया तो हमें A1 S1 पता लग गया। S1 का मतलब होता है एक टर्म का सम, A1। ठीक है, हमें यहां से A1 पता लग गया। अब हमने n की जगह 2 पुट करा तो S2 पता लग गया। S2 का मतलब होता है दो टर्म का सम, इसका मतलब A1 plus A2। और हमारे पास A1 यहाँ से 9 था तो हमने यहाँ से A2 निकाल लिया ना, हमें A2 पता लग गया, हमें A1 पता लग गया। फिर हम क्या निकाल सकते हैं, D निकाल सकते हैं। जब हमारे पास A पता हो और D पता हो तो हम A N निकाल सकते हैं ना। A N, nth term क्या फॉर्मूला होता है हमारे पास? फॉर्मूला होता है A n equal to होता है हमारे पास A plus n minus 1 into D। ठीक है, मेरी बात समझ आ रही है। चलिए आप a की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दिए, a की वैल्यू कितनी है, 9 है, plus n minus 1 into d, d कितना है आपके पास, 6 है। सॉल्व कर लीजिए, ये आ जाएगा 9 प्लस 6n minus 6। आप क्या कह सकते हो इसे, 6n plus 3। जिस AP के n term का सम इतना है उस AP का n term क्या होगा, ये होगा। अब आपसे पूछे बताइए सर 10th term क्या होगा, 10th term, तो आप कह सकते हो A10 क्या हो जाएगा, आप यहाँ पर 10 पुट कर दीजिए, 6 इंटू 10 प्लस 3 कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 63। आपको यहाँ पर कोई भी टर्म पूछ सकता है, है ना भाई। आपके पास यहाँ पर SN कुछ भी लिखा सकता है, लेकिन हमेशा कैसा आएगा, क्वाड्रेटिक आएगा, ध्यान रखें आप। SN पता है आपको तो आप क्या निकाल सकते हो, AN निकाल सकते हो। AN कब निकाल सकते हो, जब आपको ए और डी पता हो। ठीक है, मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। इस तरह हम आपसे एक बात और कहना चाहेंगे, यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आते हैं, ठीक है, तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप ये अपनी वीडियो अपने फ्रेंड को जरूर शेयर करें। व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, जो भी आपका सोशल साइट्स हैं उन पर जरूर शेयर करने की कोशिश करें। हो सकता है आप ये सोच रहे हो इसमें गौतम सर का फ़ायदा हो रहा है, हाँ हो सकता है मेरा फ़ायदा हो रहा हो, लेकिन मेन मेरा फ़ायदा ये है कि ये बात सब बच्चों को समझ में आनी चाहिए। स्टूडेंट, कई बार आप इन बातों को क्लास के अंदर नहीं समझ पाते हो, कई बार कोचिंग के अंदर भी नहीं समझ पाते हो, आप भूल जाते हो, लेकिन वीडियो में आप बार बार प्ले कर कर बात को अच्छी तरह समझ लेते हो। इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि बच्चों के सभी स्टूडेंट को मेरी बातें अच्छी तरह समझ में आ जाएँ, वो अच्छे मार्क्स लाएँ, मेरा उद्देश्य यही है। ठीक है, सेकेंडरी उद्देश्य हो सकता है मेरा पैसा कमाना हो, लेकिन मेरा पहला उद्देश्य यह है कि आप लोगों का किसी तरह से बेनिफिट हो। मेरे कहने से वीडियो आप अपने फ्रेंड को जरूर शेयर करिए। और हाँ, मैं आपके लिए एक ई बुक बना रहा हूँ, वो ई बुक चैप्टर वाइज बना रहा हूँ, चैप्टर वाइज ई बुक है। उस ई बुक में वो क्वेश्चन रखे जा रहे हैं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं।
जो आपके एग्जाम के लिए, बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, वो डिफरेंट बुक्स हैं, उनके कुछ क्वेश्चन मैं भी क्रिएट कर रहा हूँ और उसके आंसर भी हैंड रिटन मैं आपको दूंगा। उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से उसे कॉपी कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। उसकी स्टूडेंट एक कॉस्ट है, मैं बात क्लियर बता दूं आपसे, ठीक है ना। इसके लिए मैं आपको ज़्यादा प्रेस नहीं करूंगा, आप कॉस्ट दे के करें, लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि यदि आप उन क्वेश्चनों को करेंगे तो आप 100% मार्क्स ला सकते हो। उन क्वेश्चनों को करके आप 100% मार्क्स ला सकते हो, ठीक है ना। चलिए इसका मैं आपको दूसरा मेथड बताऊंगा, आप एक बार इसे बहुत अच्छी तरह से कॉपी कर लीजिए। अब स्टूडेंट इसका सेकेंड मेथड समझने की कोशिश करते हैं, वो भी जी है, कोई परेशानी नहीं है, आप दोनों मेथडों में से कोई मेथड फॉलो कर सकते हो। देखिए आपके पास एस एन क्या होता है, एस एन होता है कि आपके पास फर्स्ट टर्म है, इसका सेकंड टर्म है, फिर इसका थर्ड टर्म है एंड सो ऑन, इसके लास्ट में क्या है, एन टर्म है। इन सबको ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, एस एन आ जाएगा। ये मतलब होता है ना, ठीक है। इससे पहले वाला टर्म क्या होगा स्टूडेंट, स्टूडेंट इससे पहले वाला टर्म होगा n-1 term plus यही आएगा। यदि हमें ये निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, ये चीज फाइंड आउट करनी है तो कैसे फाइंड आउट करेंगे। देखिए यहां से यहां तक का सम कितना है, एस एन है, ठीक है ना। यहां से यहां तक का सम कितना है, एस एन। यहां से लेकर यहां तक का सम एस एन, और यहां से लेकर यहां तक का सम ये कितना है, ये है आपके पास S n minus 1 term का सम। यहां से लेकर यहां तक एन टर्म का सम है, और यहां से लेकर यहां तक कितने टर्म का सम है, एन माइनस 1 टर्म का सम है। इसे हम कह सकते हैं एस एन माइनस 1, और इसे हम क्या कहेंगे, यहां से लेकर यहां तक को हम एस एन कहेंगे। यदि हम इसमें से इसको माइनस करते हैं तो हमारे पास ये रह जाएगा ना खाली, है ना। अब देखिए हमारे पास एस एन कितना गिवन है, एस एन हमारे पास गिवन है 3n² plus 6n, ठीक है, एन टर्म का सम। यदि हम आपसे पूछें कि एस एन माइनस 1 कितना होगा, तो आप इस एन की जगह पर एन माइनस 1 डाल दीजिए तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 3n minus 1 whole square plus 6n minus 1। आपने क्या करा, इस एन की जगह पर एन माइनस 1 डाल दिया। यहां से लेकर यहां तक का जो सम आएगा वो इतना आएगा, और यहां से लेकर यहां तक का जो सम आएगा वो इतना आएगा। यदि हम ए एन निकालना चाहते हैं तो इस एस एन में से क्या कर देंगे, हम माइनस कर देंगे। थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, इसे सॉल्व करेंगे तो 3 आएगा, यहां पर आ जाएगा एन स्क्वायर माइनस का 2n, ठीक है, माइनस का 2n plus का 1 ये आ जाएगा, और प्लस 6n minus का 6 आ जाएगा, ठीक है। अब जरा इसे और सॉल्व कर लीजिए थोड़ा सा, ये आ जाएगा 3n square minus 6n plus 3 plus 6n minus 6 ये आ जाएगा, ठीक है। और थोड़ा सॉल्व कर लीजिए, ये नंबर इससे क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। और क्या बचेगा, ये बचेगा 3n square minus का 3, 3n square minus 3, ये क्या आएगा, Sn minus 1 आएगा ना, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा कि an क्या होता है, an होता है Sn minus Sn minus 1, right, कोई परेशानी नहीं है। Sn कितना है, Sn है आपके पास ये 3n square plus का 6n minus Sn minus 1 कितना है, ये है 3n square minus 3, ठीक है ना, इतना आएगा नहीं आएगा। अब देखिए आपको क्या रिजल्ट मिलेगा। अब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपके पास आ जाएगा 3n square plus का 6n minus का 3n square और कितना आएगा, प्लस का 3। इससे क्या हो जाएगा स्टूडेंट, कैंसिल हो जाएगा, तो a n equal to कितना निकल के आ जाएगा, 6n plus 3 निकल के आ जाएगा। मेरी बात आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आ गई होगी कि यदि यहाँ से लेके यहाँ तक के टर्म्स में से इतने तक का सम यदि माइनस कर दिया जाए तो क्या निकल के आ जाएगा, ए एन निकल के आ जाएगा, ठीक है। अब दो मेथड मैंने आपको बताया, इन दोनों मेथडों में से जो भी मेथड आपको अच्छा लगता है उसे फॉलो करने की आप कोशिश करेंगे। इसके बाद मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, उस क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करेंगे, कॉपी पेन लेके बैठेंगे, ठीक है, और कॉपी पेन लेने के बाद उसे सॉल्व करेंगे और उसके आंसर को पब्लिकली कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। लिखेंगे ना आप, जरूर लिखिए, जिससे आपको कॉन्फिडेंस क्रिएट हो सके, ठीक है। चलिए इसे एक बार अच्छे तरह से कॉपी कर लीजिए। स्टूडेंट यहाँ पर एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, सॉल्व करेंगे ना, जरूर सॉल्व करिए और ज़्यादा हिंट नहीं दूंगा मैं आपको। आपके बताना है कि 101 और 99 के बीच में 2 and 5 से डिविजिबल नंबर कितने होंगे, ठीक है। 2 and 5, 2 और 5 नहीं है, क्या है, 2 and 5, जो 2 से भी डिवाइड हो रहे हो और 5 से भी डिवाइड हो रहा हो। तो पहला जो नंबर आएगा वो कौन सा आएगा आपके पास आएगा, पहला नंबर ध्यान रखिए 110। 110 ऐसा नंबर है जो 2 से भी डिवाइड हो जाएगा और 5 से भी क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। लास्ट का नंबर कौन सा होगा स्वयं डिसाइड करिए और बताइए इस सीक्वेंस में कितने नंबर आएंगे, इस प्रोग्रेशन में कितने टर्म्स आएंगे, ठीक है ना। जरूर सॉल्व करिए और आंसर को पब्लिकली कमेंट बॉक्स में रखिए। अपना ख्याल रखिए और मन लगा के डेली पढ़ाई करिए। Thank you very much, thank you.